नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Copper MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Copper MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है, उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Copper MCX का चार्ट। दोस्तों, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक गैप डाउन ओपनिंग के साथ कॉपर ने अपनी शुरुआत करी और शुरुआत से ही मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर बना रहा जो काफ़ी नीचे तक ले आया प्राइसेस को। लगभग 756 के आसपास का एक इसने सपोर्ट प्राइस टच किया, वहाँ से मार्केट ने थोड़ी सी रिकवरी दिखाने की कोशिश करी। वापस एक कोशिश हुई मार्केट की कि ये लो प्राइस ब्रेक हो जाए, पर हुआ नहीं। मार्केट ने फिर से उसी लेवल के आसपास एक सपोर्ट लिया और प्राइसेस वहाँ से धीरे-धीरे ऊपर की साइड बढ़ने लग गए। वहाँ से अभी हम देख रहे हैं कि करंट प्राइस जो है वो 766 है। ये मैं बात कर रहा हूँ जून में जो कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होगा उसकी। ये थोड़ा सा कोई कन्फ्यूजन ना रहे कि ये करंट कॉन्ट्रैक्ट है या फिर नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट है, तो ये नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट की बात है जिसमें अब ट्रेडिंग चल रही है। तो इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस रहा 766.55। आगे किस तरीके का व्यू है, मार्केट ने एक करेक्शन दिखाई, सपोर्ट लिया, रिकवरी दिखा दी। अब आगे देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता, पर एक चीज़ ज़रूर है कि मार्केट ने एक सपोर्ट लिया है, इस चीज़ के इंडिकेशन हमें इंट्राडे चार्ट्स पे नज़र आए हैं। थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो कॉपर के प्राइसेस में एक स्ट्रेंथ कंसोलिडेशन, इस पूरे कंसोलिडेशन में मार्केट ने कोई भी एक साइन ऐसा नहीं दिया कि हल्की सी भी करेक्शन भी दिखाई हो मार्केट ने। बहुत स्ट्रांगली प्राइसेस को होल्ड करके रखा और उसके बाद एक कंटिन्यूटी दिखाई उस स्ट्रेंथ में जो मार्केट को ऊपर ले गई। थोड़ा सा नीचे, फिर सपोर्ट और फिर मार्केट उस लेवल के आसपास आकर क्लोज हो गया जो इसका एक रीसेंट हाई, बिल्कुल अभी का जो एक हाई प्राइस टच किया है इसने 766.55 इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो कॉपर के प्राइसेस में एक डाउन साइड प्राइसेस ने एक सपोर्ट लिया और वहाँ से मार्केट में एक स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ तो नहीं कहेंगे, एक रिकवरी वो ज़रूर देखने को मिल रही है। प्राइसेस अपने सपोर्ट से ऊपर आकर अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आगे ऐसे टाइम में किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं, क्या हमारी एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए, किस तरीके से हमें मार्केट को समझना है, उन सब चीज़ों पे अभी हम बात करेंगे। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है।
यहाँ पर अगर हम बात करें तो कॉपर के प्राइसेस में एक स्ट्रेंथ, प्राइसेस ऊपर, वहाँ से करेक्शन, प्राइसेस नीचे और फिर से मार्केट एक रिकवरी दिखाता हुआ इस तरीके से नज़र आ रहा है। क्या एक्सपेक्टेशन है मार्केट के ऊपर जाने की, उसको लेकर अभी हम बात करते हैं। यहाँ एक चीज़ ज़रूर है कि एक बहुत लंबे टाइम से एक कॉपर में एक स्ट्रेंथ बनी हुई थी जिसमें रिलैक्सेशन मिला कुछ टाइम पहले और वापस मार्केट एक रिकवरी के साथ हमें नज़र आ रहा है। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, एक बार डेली चार्ट्स पे वहाँ देखते हैं कि क्या किस तरीके का ट्रेंड नज़र आ रहा है। मार्केट में कंसोलिडेशन, प्राइसेस में स्ट्रेंथ और स्ट्रेंथ, प्राइसेस ऊपर, थोड़ी सी करेक्शन के बाद मार्केट फिर से एक स्ट्रेंथ को गेन करने की कोशिश करते हुए। पर जो हम एक ओवरऑल फ्लो देखें वो कॉपर का काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है। यहाँ पर 500 के आसपास के लेवल से मार्केट ने 800 के ऊपर के लेवल को चार्ट्स पे दिखा दिया। तीन सौ रुपये की एक तेज़ी एक सिंगल ट्रेंड में, जो कॉपर के लिए काफ़ी बड़ी फिगर है। ठीक है, अभी यहाँ पर थोड़ा सा ये ज़रूर हो सकता है कि इस रेंज में, मतलब ये रेंज बहुत बड़ी हो सकती है, मार्केट कंसोलिडेट करने की कोशिश करे। देखिए फ्रेश हाई लगना बहुत ज़्यादा मुश्किल है कॉपर में जिस तरीके का एक सिनेरियो बना हुआ है। एक चीज़ अभी देखनी होगी कि मंडे को मार्केट कहाँ क्लोज होता है, क्योंकि मंडे को मंथली क्लोजिंग है, उसका भी एक वो भी एक फैक्टर रहता है कि मई की क्लोजिंग कहाँ हुई है। ये मैं सिर्फ मई की बात नहीं कर रहा, मतलब किसी भी महीने की क्लोजिंग कहाँ हुई है, ये काफ़ी इम्पैक्ट डालता है कि आने वाले टाइम में हम चार्ट्स को किस तरीके से देख सकते हैं। तो हर चीज़ की closing, weekly closing, daily closing, monthly closing Monday को होगी तो वो हम देखेंगे। एक बार वीकली क्लोजिंग पे और नज़र डालते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है कॉपर के केस में। यहाँ पर अगर हम बात करें तो कॉपर में एक कंसोलिडेशन था काफ़ी टाइम से, मार्केट ने एक ज़बरदस्त करेक्शन दिखाई पेंडेमिक के टाइम लास्ट ईयर, तब से लेकर अभी तक कॉपर के प्राइसेस में एक ज़बरदस्त उछाल हम देख रहे हैं। और ये जो पार्ट है, देखिए इससे पहले ये पार्ट यहाँ पर आया था, यहाँ पर मार्केट ने एक कोशिश करी थी नीचे जाने की, एक, एक सेलिंग प्रेशर नज़र आया था, पर जो बायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, या फिर ये समझ सकते हैं कि बाइंग बहुत ज़्यादा थी, डिमांड बहुत ज़्यादा थी, जो प्राइसेस को एक बार ऊपर खींच के ले गई। वापस हम इसी तरीके का एक सिनेरियो देख रहे हैं। यहाँ पर मैं एक चीज़ बोलता हूँ कि ऐसे टाइम में जब भी कभी इस तरीके का कोई भी ट्रेंड हमें मिलता है तो थोड़ा सा इस स्ट्रेटजी को हम हमें फॉलो करना चाहिए, पर करता कोई नहीं है कि हम एक लॉट यहाँ पर हम शॉर्ट सेल कर सकते हैं जब मार्केट एक, एक अच्छे अप ट्रेंड के बाद एक कंसोलिडेशन फेज में एंटर करता है, और वो एक लॉट एटलीस्ट हमारे लिए इतना होना चाहिए कि हमारी जो ट्रेडिंग कैपेसिटी है उसको हम सिर्फ 20% यूटिलाइज़ कर रहे हैं। ठीक है, एक लॉट हमने यहाँ बेचा और फिर दूसरा लॉट हमने यहाँ बेचा, तो एटलीस्ट अगर हम लॉस को भी कंसिडर करें यहाँ से यहाँ तक के आने को, तो हमारी जो कैपिटल यूटिलाइजेशन है वो 50, 60, 70% मैक्सिमम जानी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। मतलब इस तरीके का कोई सिनेरियो नहीं बनना चाहिए कि हमने इतनी अपनी कैपिटल को लगा दिया है कि अब अगर थोड़ा सा भी मार्केट ने कुछ रिस्क दिखाया तो प्राइसेस एकदम से वहाँ जा सकते हैं कि हमारा सारा कैपिटल ही ख़त्म हो जाएगा। तो उस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। पर इस स्ट्रेटेजी को अगर फॉलो करते हैं तो ये लॉन्ग टर्म में आ, मतलब दो तीन महीने में एक अच्छा प्रॉफिट हमारे पोर्टफोलियो में डाल सकती है। ठीक है, ये तो स्ट्रेटेजी की बात हुई। अभी हम बात करते हैं इंट्राडे लेवल्स किस तरीके के नज़र आ रहे हैं और क्या स्ट्रेंथ क्या वीकनेस हमें चार्ट्स में नज़र आ रही है। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अभी हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए, सबसे पहली चीज़ के मार्केट ने एक ब्रेकआउट तो दिखाया हुआ है, प्राइसेस अपने आप को ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी थोड़ा सा हमें शॉर्ट सेल के लिए अवॉइड करना चाहिए। मार्केट में एक थोड़ी सी स्ट्रेंथ नज़र आ रही है। ऊपर में मार्केट कहाँ तक जा सकता है वो अभी एकदम से कहना तो थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट्स में एक स्विच हो रहा है कि जो लास्ट कॉन्ट्रैक्ट में जो ट्रेडर्स थे वो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में स्विच कर रहे हैं। तो पर अभी फ़िलहाल के लिए मार्केट में एक स्ट्रेंथ बनी हुई है, जिस तरीके से मार्केट ने क्लोजिंग दिखाई है और जिस लेवल पे क्लोजिंग दिखाई है। हो सकता है कि 780 के लेवल हमें देखने को मिल जाए चार्ट्स पे, 785 तक के भी देखने को मिल सकते हैं। 800 के पास मार्केट का एक बहुत मेजर रेजिस्टेंस है, बहुत मेजर, कि उसे अगर मार्केट ब्रेक करता है तो ये अपनी थर्ड रैली को स्टार्ट कर सकता है, जिसकी पॉसिबिलिटी अभी तक तो काफ़ी कम लग रही है और शायद आ, मतलब कम इतनी कम है कि पॉसिबल लग नहीं रहा कि चार्ट्स में 800 का लेवल अब ब्रेक होगा और मार्केट उसके ऊपर सस्टेन करेगा। ठीक है, पर फिलहाल मार्केट में एक स्ट्रेंथ है, वो देखते हैं वो कहाँ तक कंटिन्यू रहती है। तो शॉर्ट सेल को थोड़ा सा अवॉइड करना है। देखिए, अगर आप लॉन्ग पोजीशन में हैं या फिर बनाना चाहते हैं लॉन्ग पोजीशन, तो एटलीस्ट आपका सबसे नियरेस्ट जो स्टॉप लॉस है वो आपका है, वो डिपेंड करता है कि आपका साइकोलॉजी आपकी किस तरीके, मतलब आपका Trading Strategy कितने टाइम के लिए होल्ड करना चाह रही है, फिर कितना प्रॉफिट देखना चाह रही है। तो 761 ये सबसे पहला लेवल है जो मार्केट को ब्रेक नहीं करना चाहिए अगर ऊपर सस्टेन करना है तो। ठीक है, 761 इसका सबसे पहला लेवल है जिसको अगर मार्केट ब्रेक करता है तो थोड़ा सा एक सेलिंग प्रेशर चार्ट्स पे नज़र आ जाएगा। इसके बाद जो लेवल है वो है 755।
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है 755 एग्जैक्ट ये लेवल, ठीक है। ये 760 61 तो यहाँ पर होगा, ये 755 है यहाँ पर। 755 के ब्रेक करते ही मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा बिल्डअप हो सकता है। अगर वो यहीं से टर्न ले लेता है मार्केट, मान लीजिए कि ये एक लाइन जो इसने बनाई हुई है कि मार्केट यहीं से नीचे आने लगता है और 755 को ब्रेक कर देता है, तो चांसेस ये हैं कि फिर शायद ये वाला लेवल भी मार्केट ब्रेक नहीं करेगा जल्दी से। 755 ब्रेक करता है, नेक्स्ट जो इसका मेजर सपोर्ट लेवल है, देखिए जब मार्केट में ये एक सेलिंग आ रही थी, आ, कुछ ट्रेडर्स ने मुझसे ये पूछा कि ये डाउन साइड कहाँ तक लग रही है। मैंने बताया था कि 730 के आसपास मार्केट का एक बहुत मेजर सपोर्ट है। यहाँ से या तो एटलीस्ट मार्केट सपोर्ट लेने की तो कोशिश कर सकता है, जिसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। 733 के आसपास का मार्केट ने एक लो लगाया था और वहाँ से एक इस तरीके का एक पैटर्न बना। अभी भी यही लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 733। ये जब तक ब्रेक नहीं होता मार्केट में फर्दर डाउन साइड, मतलब एक स्ट्रॉन्ग डाउन साइड को हमें एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। 733 इसका लास्ट सपोर्ट लेवल होगा, जो ब्रेक अगर हो जाता है तो मार्केट में 680 तक के लेवल्स हमें चार्ट्स पे नज़र आ रहे हैं। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो हमारे सामने नज़र आ रहे हैं और जो अभी का व्यू है वो थोड़ा सा पॉजिटिव है इंट्राडे के लिए, मतलब नेक्स्ट सेशन में थोड़ा सा पॉजिटिव रह सकता है, जिसमें डाउन साइड में जो सपोर्ट लेवल है उसे मार्केट को ब्रेक करने में थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा। पर ओवरऑल मैं बता रहा हूँ कि जो जून का जो महीना है वो कॉपर के लिए काफ़ी ज़्यादा निगेटिव रह सकता है। इस चीज़ की एक्सपेक्टेशन काफ़ी हाई है जो चार्ट्स पे नज़र आ रहा है। धन्यवाद।